चित्रकूट में बनकर तयार होने वाला है राज का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज धनुष बान जैसा है आकार धनुष और बान के आकार में बन रहे ब्रिज में खाई की और बान की लंबाई 25 मीटर है जबकि दोनों पीदर के बीच धनुष की चोड़ाई 35 मीटर है पूल की भारचमता प्रती वर्ग मीटर 500 किलोग्राम होगी विशेश होगा चित्रकूट ग्लास स्काई वॉक ब्रिज तुलसी जल प्रपात पर पानी की तरह तीन धराएं चट्टा रों से गिरती है उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज चित्रकूट में तुलसी जल प्रपात पर बन रहा है कोदंड वन इस्तित इस प्रपात पर भगमान राम के धनुष और बान के आकार का ब्रिज बन रहा है इसे इको टूरिज्म का मुख केंदर बनाने के लिए यहां पर रौथ हर्बल गार्डेन के साथ रेस्टोरेंट भी बनाये जाएंगे वन विभाग और परियटन विभाग की ओर से 3.70 करोड रुपे से ग्लास स्काई वॉक ब्रिज का निर्मान करा रहा है पुल निर्मान करा रही गाजीपूर की पबद सुथ कंस्ट्रक्शन कमपनी के जनरल मेनेजर अमरेसी के मुताविक पुल का 70 प्रतिशत काम पूरा हो चुका है बनाये गए धाजे पर पेंटिंग की जा रही है काज का काम बाकी है उनके मुताविक सितंबर तक फूल बनकर तयार हो जाएगा मारकुंडी रेंज में जिस जल प्रपात पर ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बन रहा है उसे पहले शवरी जल प्रपात कहा जाता था प्रभूर शीराम की तपो भूमी के साथ यहीं पर राजापूर में गोस्वामी तूलसी दास का जन्म स्थान होने से पिछले साल प्रदेश सरकार रहे इसका नाम बदल कर तूलसी जल प्रपात रख दिया था कमपनी के जियम बताते हैं कि धरुष और बाण के आकार में बन रहे ब्रीज में खाई की और बाण की लंबाई 25 मिटर है जबकी दोनों पिलर के बीच धरुष की चोड़ाई 35 मिटर है पुल की भार चपता प्रती वर्ग मिटर में 500 किलोगराम होगी विशेश होगा चित्रकूट ग्लास स्काई वॉक ब्रीज तूरसी जल प्रपात पर पानी की तीन धराएं चट्टानों से गिरती हैं ये लगवग 40 मिट की उचाई पर एक वाइड वाटर बेड यानी जल शया में गिरकर जंगल में लूप्ध हो जाता है जैसे ही लोग इसका वाट पूल पर चलेंगे तो चट्टानों पर पानी गिरने और जंगल का नजारा भी साफ दिखेगा इसके अलावा पर्योजना इस्थाल पर रॉक गार्डेन, हर्बल गार्डेन, कैक्टस गार्डेन और इको टुरिज्म एंड ओन के रूप में व्यूशिट्स का भी के लिए लाइक करें, सस्क्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें